तबरेज अंसारी को लेकर क्यों खामोश है हमारा भोजपुरिया जगरत। पवन खेसारी निरहुआ जारखंड योपी बिहार में कुछ भी हो उस पर तुरंद अपनी बयान बाजी करते हैं। कोई न कोई रियक्शन देते हैं या फिर कोई शोशल मैसेश छोड़ते हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि तबरेज अंसारी के मामलें पे सभी को साप सून गया है। तब्रेज अंसारी के मामले को लेकर देश के विबिन विबिन लोगों की तरब से अलग अलग प्रतिक्रियाए आ रही है लेकिन अगर खामोश है तो हमारा भोचपुरिया जगत कहा ये जा रहा है कि खेसारी लाल यादो तबरेज अंसारी के परिवार की मदद कर रहे हैं लेकिन आपको बता दे यह सब कुछ फेक हैं ऐसा कुछ भी नहीं है और खेसारी ने अपनी तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं किया है तबरेज अंसारी मामले में सलमान खान ने भी बड़ी प्रतिक्रिया दी थी और उनके परिवार को हर तरह की मदद करने की वाहिस भी जताई थी साथ ही संसद में प्रधान मंत्री मोधी ने भी अपने भासन के दोरान तबरेज अंसारी पे हुए इस तरह के हमले को लेकर चिन्ता जताई थी लेकिन अभी तक हमारे भोच पुरिया सितारों ने एक जुबा नहीं खोली है न वो कुछ बोल रहे हैं और ना ही कुछ कह रहे हैं और शांती रखी है तबरेज अंसारी को लेकर यहां तक कि मीडिया में ये खबर भी आ रही है कि खेसारी लाल यादो और पवन सिंग ने तबरेज अंसारी के परिवार वालों को मदद पहुचाने की भरपूर कोशिश भी की लेकिन ये सब भी पेक है दिखावा है जूट है तबरेज अंसारी के साथ जो कुछ भी हुआ मॉब लिंचिंग के तहत हुआ और ये निंदनी है ये पूरे जारखंड के लिए निंदनी है ऐसा हमारे प्रधान मंतरी मोधी ने कहा लेकिन सडक से संसद तक सभी बोल पड़ और सभी ने अपनी अलग अलग प्रतिक्रिया तबरेज अंसारी पे दी लेकिन हमारे भोचपुरिया सितारे कब कहां और कैसे तबरेज अंसारी पे बया देंगे कब लाइव आएंगे वैसे हर छोटी छोटी बातों पर हमारे ये भोचपुरिया स्टार्स लाइव आते हैं अब देखना है ये गौर तलब होगा कि कब हमारे भोचपूरिया सितारे तबरेज अंसारी के मामले पर कुछ कहते हैं भोचपूरिया गर्त की होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल लब हुए